लोग आपसे कितना प्यार करते हैं चुप नहीं हो रहे हैं यह क्या है कि आपकी रेपो है आपने ऐसी रेपो मेंटिन की है सुसाइटी में कि लोग आपसे इतना प्यार करते हैं इतना आपको शौक से देखते हैं कैसा महसूस होता है यह शौरत का यह दौर आपने तो तकरीमन काफी फील्ड के अंदर काम किया इस्टार्ट कौन से फील्ड से किया था आपने स्टार्ट से किया सिंगिंग से किया नदीम जाफरी के साथ था पहरा गाना जो के टीवी पर पहली दफाया था मगर जो गाना जिसने पहले सही माइनों में शोहरत दी वो था भंगणा पाओ मैं नदीम जाफरी ने कौन सा बनाया था? नदीम जाफरी का और एक मेरा गाना था जो कि बहुत लोगी सब था गाना गोरी जरा हसके दिखाना गोरी जरा हसके दिखाना गर काली हो मरे सामने नाना मता आए अगर ये रहात फटली खान को ये गाना मिल गया तो अगर रहत गाएंगे तो गोरी से काली तक की बारी नहीं आएगी वो गोरी में बीज में सामली तक पहुंचेंगा हाँ वो बहुत मैंकि हुआ तो सामली तक आजाएंगे और अगर मैं गाऊंगा तो शायद गोरी की भी नौबत ना आए आप तो नौबत ही नहीं आने दें एक अना काया कुछ वो हुई आपका सर्कल बना होगा लोग ओडियन्स क्रियेट हुई होगी क्यार ये फकर आलम है किसी जैक से आयते है, किसी सपोर्ट से आयते है या खुद ही टारेंट लेकर आया है एक्चिली जैक जो था वो मेरी अपनी डिटाई थी मैरी जैक का नाम मेरी अपनी डिटाई थी परदस्टी जो को ब्रदास करना पड़े अच्छा लगे या मैं करूँ गा और मेदी असन की सालगेरा वाले दिन काऊ पिशोर कुमार की बरसी पे गाऊंगा है के नहीं लटा की जनम दिन पर गाऊंगा ऐसा कैलेंडर मेरे जहिन में था लेकिन अब मैं सोच रहा है बनाया जा सकते है तो बहुत अब अब जब आपको किसी गाने वालों को टेंशन देनी हो ना बड़े बड़े नामबर लोगों के जनम दिन पर गाऊ और बुरा गाऊ और उनी को ट्रिबूट पेश करें रवाद अच्छे और उनी का गाना कातिलाना हमला हो गांगा इसको कि एक गाने के साथ दैशित गर दैशित गरने खुट-कुछ गाने वाले अच्छा बताया फिर आपने गाया वो गाना पिर आपको वो सौन का आपके पास आया जिसने आपको एक ब्रेक किसे मिलिया पूदियो थे कुड़ियो थे पंगड़ा पाऊ सब्सक्राइब करकर जागे पहलाओ पैसे लागे खाना खाऊ अपना अपना खाना पी खाऊ अपी पकाऊ ते अपी खाऊ जदो भी जाओ प्याईएठी जाओ यहाँ पर प्रमिक्स किया जा सकता है यह भी तुबारा यार मैं सारे गाने तुम्हारे आज रिमिक्स करभा देंगे ना बस यह तर यह तर यह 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 कंपोज भी मैं करूंगा लिखूँगा बिमें अबस चीज़ अचा फिर यह एक फकर अलम का सफर शिरू हो गया फकर आव सांग था जी इस दोरान के अंदर ये दो गाने काने के बाद आडियन्स करियेट हो गए अवेरनेस ही लोगों को यार फकर आलम थोड़ा सा फेम मिला फेम मिला अब एक फेम के साथ ही जो है ना फैन आने शुरू हो जाते हैं फैन आते हैं तो फीमेल पहले आती है मेल तो बहुत तपते हैं जैसे आली जफर पर तपते कि आर अच्छा प्यारा है लडगी आप करती है तो उसमिसमित बात ताब से लड़का टाईप का नहीं है यह है हाँ तो आट व्राह लेकि लड़कियों की तरह का है यह है तो आपने जब यह फैन्शिप शुरू होई तो पहल जब आपने दिया किसी फीमेल को, वो लमा क्या था? एक्चली मुझे बिल्कुर याद निया है, मुझे यह ज़रूर याद है कि वो आपने बात की कि फीमेल फैंस पहले होती है मुझे जो याद है कि शुरू में मेरी जो फालोविंग थी वो बच्चों में बहुत ज़ादा थी बच्चे तो यार ना समझ होते हैं शायद इसलिए शायद इसलिए वो फैंते हैं पहले मगर पहली फीमेल कोई नहीं भूलता जो आटोग्राफ लेती है वहाद बंदे को याद रहती है अचुली चुक्ए पहली फीमेल जिसने आटोग्राफ रिया था उससे पहले बहूत सारी फीमेल जिन्दगी में आ चुकी थी और जा चुकी थी शायद इसली उनकर ऐसास नहीं पूह रही थे थैरी नहीं मेरी अपनी तबियत में भी ठेराओँ नहीं था उसका हूं आप भी ऐसा ही थे लेकि यह तो होता यह जमानी का किस्से होता एक दौर होता है आर्टिस की दौर और आर्टिस हरेके साथ बहुत सारा टाइम नहीं गुदार सकते हैं। उसकी वज़ाय क्या होती है कि उनके अपनी मस्रूफ़ात होती हैं। शेर बदलते रहते हैं, इलाके बदलते रहते हैं। जैसे स्टेंडर्ड हाई होता है, महले तबदिल होते हैं। इस आर्टिस्स किसी की प्रापटी नहीं होता है, यह कहो करके रह जाए। यह तो उसके वो लामात होते हैं, जब यह जब डिसाइड कर लेता है। तो यह फैंशिप बढ़ती गई माशा-डाह। फिर यह फीमेल में आते हैं। बच्चों से निकली, फीमेल जमाई। यह वाकिया सन फ्रैंसिस को का है? नहीं एक खातुन थी, इनका तालुक जो था वो शेख पूरा से था और इन्होंने एक मैगजीन हुआ करता था उस दमाने में, टीवी टाइम्स के नाम से अदर खून से खट एक लिखे मेरे नाम के एडिटर को के जी, मेरे घर वाले जो हैं, वो मुझे वादा किया था कि वो शादी करेंगे मुझे और ये करेंगे और आपने नहीं किया था मैंने मुझे तो इक्जिस्टिंसी का नहीं पता था आपको ब्लड ग्रूप पता था ये इसमें भी बड़ी कहानी है मैंने मुझे उस वक्त जो टीवी टाइम्स के एडिटर होते थे उन्हें भाई ने फोन किया, उन्हें कहा कि जी, आप किसी इरम शेजादी को जानते हैं मैंने कि जी, मैं तो नहीं जानता क्यूं जो उन्हें मुझे खुतूत लिखा है, तो बड़ाई कोई डाय हार्ड साइको टाइप के खते हैं साइको ही लगा हुआ मैंने कहीं तो खुन से लिक्के में इसका तो मामला उन्हें का नहीं तो अब ये बताएं कि हम चाहते हैं कि स्टोरी करें फैंस के उपर तो हम आपके इस फैंके ओपर एक स्टोरी करना चाहते हैं कुछ इससरा की कहानी हुई मैंने गए आप ही कीजेगा, ऐसे फैंसे मुझे नहीं मिलना आप कीजेए वो जब सारी उन्हें ने स्टोरी चोड़ी की तो मुझे एडिटर का बात में फोन आया का आप जादा जो हैं वो गिल्टी मत हुएगा, कहते हैं वो खून उनका नहीं था उनके फैमिली का जो बिजनस था, वो कसाई थे वो जो मुझे उन्हें हलाल होती थी, वो महाँ पर बैटके स्याई के साथ लिखके यो खब्र करनेगा एक्चलिय एक्चलिय यह यह-एक्चलिय gratis चलो यार तूमने उसकी ऐहमियत नहीं दी लेकिन मुरघीयों को था था तो किसी फीमेल कई ना मुरगी थी लेकिन थी तो फीमेल بالकुल थी बिल्कुरों तो खत उनों ने लिखे वह समता है 이는 था, मुरगईों ने लिखवाई है मुरग्ईों ने जरगमाल भना के का उथवज़ भूफ लिख़िए आप हमने अंदा देना है, आप फखर को खत लिख़िए अब फकर को खत लिखें कि ये अंडे दरूर इस्तमाल करें ये मैंने बड़ी महबस हैंडा दिया है तो ये एक फैंड़्शिप का आया अंडर शुरू में तो बहुत सारे उम्रभी इससारा के वाकियात हो रहे थे मेरे वारिज साहब ने एक दिन रात को मुझे मैं सामबाद किया हुआ था वो लाहॉर में थे तो उन्होंने मुझे फोन किया उस वक्म मोबाइल शोबाइल नहीं होते थे लैंड नाइन से फोन होता था उन्होंने का हजरत आप गुजारेश ये कि आप कल सुबा वापस आईए लाहॉर तो इधर एक छोड़ा सा मसला है घर के ओपर मौडल टाउन में हम रहते हैं तो मैंने क्या मसला है कहें तो मुझे जब आईएंगे तो आप जेखेंगे और मैं परस उन्हें बंद कर दिया फोन तो मैं अगले दिन नहीं गया एक दिन बाद गया एक दिन बाद गया तो घर के बाहर वो कोई साथ आठ लोगों का एक ग्रूप बैठा हुआ था और फैमिली सी थी बच्चे भी थे उसमें खवातीन भी थी और वो जो मुझे से गलती हुई वो लोग आजाद कश्मीर से है हुए थे और ये 1995 की मैं आपको बात बता रहा हूँ और वो तीन दिन से घर के बाहर तो वारे साब उनको खाने भी दे रहे थे और उनका जी मैं अंदर आप ठहरें तो उनका नहीं हम ठहरेंगे नहीं हमने बस फखरे आर्म से मिलना है तो वो मेरे लिए मेरे ख्याल है कि मेरे लिए एक जिंदगी का बहुत बड़ा वो था कि responsibility होती है हम सब की भी अपने फैंस की तरफ मुझे बहुत बुरा रहा कि मैं एक दिन लेट है और मैं वारे साब का मैं रहा बताई दे ते तो मैं कली वापस आ जा ता मैं तो समझा पता ने कोई वो family काई के लिए ठेरीवीती आगे मुझे से मिलने के लिए लावर में घर के बाहर कि हमने उन से मिलना है उनको जब अंदर आने के लिए वारे साब कहते थे कि आप अंदर आ जाईए या वो आ जाईए तो मना कर देते थे मेरे लिए बट पूब एक बहुत ऑनर और अजास की बात ने कि अतने दूर से लोग आए और आपको मिलने के लिए यह बड़ी बात ऐसे यह यादें यह यह यादें आपकी अब आपकी जिन्दगी में आपके जहन से निकल नहीं सकती अच्छा कभी ऐसा हुआ कि कोई बिल्कुली रिवर्स सिच्वेशन हो गई वो बड़ी दफा हुई है सर अच्छा एक दफा नहीं बहुत ही दफा हुई है एक दफा जहाज पे सफर में एक बज़र्ग अंकल मेरे साथ बैठ गये जहाज में बज़र्ग बराबर में बैठ जाए है ने अच्छे बज़र्ग भी होते हैं उन्हें अटे मेरी दफ मुड़ के देखा कि आप क्या करते हैं मैंने कर जी अब मैं उनको जवाब देता मैंने कर जी कुछ नहीं अब इस्टूड़न हूँ काते हैं नहीं वह पी जहाज में लोग आ रहे थें the order दे लोग दे लोगchezके तो मैं sign कर रहा था तो झायते हैं और किया करते किया हैं Pacific today प्रेख करते किया हैं? मैं उसदिटीं तु आप चेश्वित आती हैं लेकिं किया हैं? died Zusammen कुछ समझा नहीं सवाल आपका मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा, गिरिफ्ट में नहीं आ रहा, आप क्या कहना किया जाने, नहीं मतलब क्या है, आप डॉक्टर हैं, एंजिनियर हैं, वकील हैं, ये हैं, वो हैं, बड़ा प्रिशान हुआ, मैंने कब मैं इसका क्या जवाब दू उनको, तो वो इस तरह की बड़ी awkward सी situation आती हैं, एक दफा किसी ने समझा कि मैं जो हूँ, वो कोई cricket टीम का player हूँ, ये भी हुआ है, चुके मैं cricket टीम के साथ, बंगला दे से कोई सीरीज चल रही थी, मेरे sponsor थे, मैं साथ में टीम के नहीं किया हुआ था, हमारा मेरा जो sponsor था, एक मश्रू साथ में और साथए भी में था, मैं उनके साथ है, वो एक अंकल मेरे गले पड़ गए शर्म नहीं आती है, किस सथा कि आप लोग क्या करते हैं δεν करते हैं, करते हैं यह का यह गलत बंदे है तो उन्हें मुझे स्वरी वरी कुछ निका उन्हें रहा का ने लेकिन यह कुछ करता तो है यह आता तो है नज़र तीवी पे आता है न मैं को मैं रहे यह तो पड़के मूड़ वे रहे पेट नदर आना भी एक प्रब्लम है और नदर ना आना भी एक प्राबलम है, नदर आओ तो लोग कहते हैं, आप बहुत नदर आओ टीवी पे, लगता है कोई जनने वाले आगे हैं टीवी पे, भाईया पैसा चल ला अर जागा पे भाईया यह यह होता है, और ना नदर आओ, अब यार अब वो बात नी रही तु हाँ भई आगए हलीम पे, पहले ही कहता है ना इतना PC में जाओ, हलीम है आखिर मेरे भाई, यह नहीं दिल करता है, उनका समझ उनको यह नहीं आती, कि यह आदमी का भी दिल करता है, कि वो कभी बैट करके कहीं पर कोई ऐसी चीज़ भी खाए, उसका दिल करता है वो ड़ी खाए, कहीं अनार कली में खड़े होगे, कहीं बंस रोड पे जाके खाए, लेकिन हमारे लोग कहीं ऐसी चीज़ खाता हो देखके किसी आर्टिस को देख लें, समझते हैं, इसके हालात खराब हो गए, खातिनों अज़रात, अगर मैंने यहां ब्रेक नहीं ली तो प्रॉड होती है इनसान के साथ, कहीं जाएगा मत, खुदा के, लेकि मैं आपको बता हूँ, आप जा रहे हैं, आप में जाएगा, बाजीन को रोके, बैट जो भाई, बैट जो, कहीं मत जाएग, अभी आएग, दो बाते करेंगे हम, और आपका ब्रेक खत्म हो जाएगा, जाएगा क झाएगा, आप गेएगा, बैट लॉकर मैं, काफ़ी कोई बैक आपकोई ब्रेक और जब हम हम बेक खते हैं, हमारे साथ तो असक तले मवजूद थे और अभी भी हैं, जनाप वकर एालम साथ, आप राइटर भी हैं, पॉप सिंगर भी हैं, रैप भी काते हैं, गीट भी कात में सोचल वर्कर भी हैं यहने कहूंगा कि खोछर वर्कर भी हैं है अपना मतब किल्चिलोल जो इना स мон inspiring बहुत ज़जादा गाते हैं कोशिच करते पने नगमात में पाकिस्तान के आवाम अपने अपना गाना गाने की कोशिच करते उ फिल्मों में भी आए हम सारी बाते इंसे करेंगे एक बाप बता ये फक्रवाई पैदा कब हुए आप उनिस जन्वली उनिस सेच्छेटर 76 में कैप्रिकॉन कैप्रिकॉन खुश्मुए पसंद बेरा ख्याल है सच बोल देते हैं कभी के बार हद से जादा कभी के बार हद से जादा जो बुरा भी लग जाता है जादातर बुरा लगता है कैसा तजर्बा रहा आपका फिल्म का मैंने दो फिल्मों में काम किया थे आप हस पड़े बस बात खतम हो गया तगरीबन ऐसा ही तजर्बा था मेरा अपनी फिल्म देख कि आपके हसी निकल लोगी फिल्मी दुनिया जो है और आप उससे बहुत अच्छे तरीके से वाकित हैं फिल्मी दुनिया दरसल हकीकतन एक नहाय थी चैलेंजिंग किसम का माहूल होता है पाकिस्तान की जो इंडिस्ट्री है तो पहली जो फिल्म मैंने की थी वेरी गूर दुनिया वेरी बैड लोग उसमें मेरे साथ शान थे नीली थी रेशम नर्केस और दूसरी जो फिल्म मैंने की थी दो फिल्में की वो थी नो पैसा नो प्रॉबलम उसमें हुमाईयों सही थे मेरे साथ निर्मा थी, नूर थी और सना थी और दोनों फिल्म में मैंने की होता गया कि जब फिल्म शूट हो रही होती है उस वक्त तो हर चीज बड़ी ही जबरदस लग रही होती है कि हाँ ये तो बड़ी पंच लाईं थी ये तो बड़ा मजाग था, ये जबरदस लग तो जब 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 ज मेरे इस्पीरियंस यह है कि in film industry हमारी जो है उसमें बहुत से काबिल लोग ही है मेरे पहले director है सुलिमान साहब बहुत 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 जबदस डारे tremendous gentleman to work with पहले romantic scene चोड़ देख पहले romantic scene पहले romantic scene camera start हो रहा है आपने पहला फिकरा बोलना है कोई 15,000 टेके नी थी, हस हस के मैं गिरिया था, जो रुमेंटिक लाइन जो थी मेरी, वो इतनी लड़की कौन थी मैं तो आपकी हैसी क्यों निकली? मेरी हसी रेशम को देख के निकली थी, मेरी जो लाइने मुझे कहनी थी क्या था वो बता हिए? मेरा पुरा मूड बता हूँ अच्छा, आपको पूरा मूड मिलाता हूँ आच्छा स्टार्ट राइट ऑप लाइटा क्रा देओ क्यामरा एक्शन कुर्ण हो द्टा गोगा यार कैमरे की आओज भी दे रहा हमें आपको कैमरे की आओज मेरा खेल है, द्निया की सबसे डिस्ट्राक्टिंग चीज होती है खतरनाग उसको माइनस करके एक्टिंग करने हैं आपको अब मैं आपको एक बड़े इंट्रिस्टिंग बात बताता हूँ यार पहला सीन बता रॉमेंटिक पहले सीन में रेशम को मुझे कहना था कि तुम बड़ा समझती हो अपने आपको यहां तर तो बात भी कुछ ठीक थी तुम बड़ा समझती हो ना अपने आपको एक दिन जब मैं बड़ा आदमी बरूंगा ना फिर उसके बात देखना लंबी सी काड़ी में आउंगा यहां पर ठीक है उस वक्त तुम मेरे आगे पीछे घूमोगी फिर प्यार से मुझे बुलाओगी कुछ इस तरह की बातें थी जो कहनी थी और यही मतलब यह मेरा उससे रॉमेंस था पूरी फिल्में वो शर्माई नहीं वो आदी है इन बतों की रोज सिटिंग करती है वो तो आदी है अच्छा यह लाइन बोल नहीं है नहीं वो मुझे बस समझ ही ना है एक तो जिससरा लाइने लिखी गई हुई थी नहीं वो एक मेरे मिजाज के मताबिक मेरे मिजाज लग एक मधाबिक रही है आपका मिजाज यह हांकि यह नहींए थिम बहूढ़ लग रहे है आप बहुत बात में कहते हूँ ए यह यह कभी भी नहीं कहता ईवी zहार जाहर अधमें अच्छा लगता थो यह बात आधका आधाती थिह KumT तो आप अच्छे हो तो मेरे साथ हो। वरना क्यों होते है। जब आप बुरे हो जाओगे, आपको छोड़ दूँगा। वरी सिंपल होता है। तो यह कहना क्यों पड़ता है कि आज बहुत अच्छी लग रहे हो। इसका मतलब है कल अच्छी लग रही दी वाओप। आज अच्छी लग रही है। अच्छा यह अच्छा ड्रामटिक सीन आपने पहला क्या। चुक्के कॉमेडी फिल्म थी तो कुछ जादा खास ड्रामा दो था नहीं उसके अंदर। फिल्म में भी दिर्मा होता है। वह शान बिमार हो जाता है तो मुझे बड़ी फिकर होती है शान बहुत बीमार होला है उसमें भी यह था क ενने का कि आप किस सारह करेंगी और क्या करेंगी जी आप बताये किस सारह करेंगी यच्छा बदल्मान साबने एख़ियेOC मुझे बताओ तो मैं क्लोज अप में ही लूँ या मैंने का डिरेक्टिर आप मैं मैं क्या करूँ मैं किस सरह बताओं कि किस सरह करना है बारहल बट इट वस नॉट वेरी डिफिकल्ट कि वो पेला सीन उनने का ड्रमेटिक मैं जो परिशान देताओ शान को देखे कि ये इसको क्या हो गए तो मैं उसको कह रहा हूँ कि अस्मान अस्मान खुदा के लिए कुछ बो यार अस्मान अस्मान खुदा के वास्ते कुछ बो अब मुझे पीछे से इंसक्शन आ रही है थोड़ा जजबा और डाले इसके अंदर मैंने का जी इसके बाद तुम्हे सो कुटना शुरू कर दूँगा, इतना ही घजबा का सकता हूँ क्यों दो पढ़े, बोल, बोल तु जा के लिए रहा सुमान, खुदा के लिए कुछ बोलो, अपने डाले याद करो पहला ड्रामेटिक सीन, पहला रोमेंटिक सीन अच्छा इस पे मा मा के साथ को शीन नीगा, मा कौन थे अपकी, मा मुझे नहीं याद वो कोई थी ती हमारी, यार मा याद नहीं याद, अपनी याद ए, फिल्म की याद, मुझे, लेकिन, वो, कोई स्टेज की आर्टिस थी, और बहुत, मजली यार्टिस, बहुत, बगध़ तो अपनी फिल्मों के आलावा पाकिस्तान हिंदोस्तान में फिल्मों को किस किसम की फिल्में देखना पसंद करते हैं? मैं हर किसम की फिन देखना बसंद करता हूँ कैमरी की आवाज की जब आप जिकर कर रहे थे तो मैं आपको एक बताता जानू के हिंदुस्तान में एक फिन मैंने की थी संजे दद के साथ सरहत पार सरहत पार और मैं उसकी शूटिंग के लिए जब इंडिया गया तो जब पहली टेक हो रही थी अब जो मेरा दो फिल्मों में एक्सपिरियंस है यही बारा था करररर जो कैमरा चलता था करररर अम्हें ने काछ रृषर तो में उन्हें और करनी आपका पहला टेक और यह पो यह एफ लाइने आद कर लें तो मैं अबनी लाइन याद करके, वह उन्हें अगए फकर क्रेंगे, उन्हें ने सी आर कर दी पसक। पेला शॉ Ν Gary mix के साथ था के डायलोग बोलते हैं और भूला हम में बात कर रहां किसी से तो मैं बात करते हैं करते है है दिए मोला हूं सका कामेरा नहीं हा तरो दो क्या हो गया… कैमरा झाना उर्ना च्ञए और भी किया जूह उस आहदत की वज़ा से सबस्क्राइखे अक्सर सामने जाकर अक। तो तेकिय उल्टी सीधी कर रहा होता था कि मैं समझता था शायद कैमरा उनी ओआ यह एक्पेंट का यह फरक है तरकि वहाँ पे जो लैब है जो एक्पेंट महां यूटिलाइस हो रहे हैं वह जो हौड़ीविड में हो रहे हैं तो हमारे अभी तक वही कैमरा है हमारे जूम है इनिमल शुटिंग के लिए है यह जूम नैशनल जोग्राफिक वारे जूम है उसके अंदर होते ही है तो जाए कि यह चीता यह जितने भी ऐसे वाइल्ड है जो जो है लोग है इनके लिए है कि दूर से इसकी जिंदगी को एक्सपोज कर लें करीम ना जाना पड़े वो सु है समरे ना तो यह एक बड़ा वो है जहां से आप चलते रहे मैं आपकी सारी जिंदगी को बढ़ता जा हुए ठीका जर तर पांच से पहले मुझे भी नी मानओ था और वह कहां से आया ये मुझे भी नी मानूत है और किस पता ness1 की बाला कोर्ट साहना जो किस नि ए मुझे घृप किया और बस वो काम उजया ने बाला कोर्ट से Sigimana Matling शॉर्ट व बाला कोट एक टेंट में छे महिने के लिए रहा था मैं कोई चार जार से जादा लोग जो थे वो संभाले वे थे मैंने उस जगह पे जहाँ पे मैं था और किस तरह मैं काम करना था मुझे खुद अँर्वी आज तक उस चीज़ की समझ नहीं आई कि यह कहा से किस सरा और कौन सा जज़बा था जो अल्ला ताला ने का कि अल्ला नहीं करवा है वो काम जितना भी हुआ मुझे बेश्यक्त अपको चुना उसके लिए और उसके अल्ला का शुकर अदा करें कि अल्ला ने आपको उस काम के लिए चुना और मैं समझता हूं कि एक फनकार जो होता है ना वो इतने ही हसास उसको होना चाहिए और इतने ही उसको इन्वाल्व होना चाहिए अपनी नेशन के साथ अपनी कंट्री के साथ, कि वो जब बुरा वक्त आए, तो वो सबसे आगे हो, क्योंकि जब हमारा अच्छा वक्त यही लोग लाते हैं, अल्ला तबार ताला इनके दिलों में डालता है, और यही हमें देखते हैं, पसंद करते हैं, इन से ही हमारी डिमांड बनती हैं, और आप को और हमें वो हाक अदा करते रहना चाहिए, यकीन हैं, नेकि मैं एक चीज़ जरूर कहना चाहूंगा, अमर भाई, कि 2005 का जल्जला हो, या सवात के IDP's हो, जो सवात में जब आपरेशन हो रहा था, उसके IDP's हो, या यह हमारे हालिया सहलाब हो, मुझे फखरयानम को, इस ब आम लोगों पर जो ऐसे हालात में कौम के लिए खिदमत करते हैं, कुछ जाते हैं, जान, माल, हर किसम से, जिस हैसे से भी वो हैं, वो करते हैं, इवन देन, वो लोग जो इस पर लिखते हैं, जो इसको एक्सपोस करते हैं, इलेक्ट्रिनिक मीडिया, प्रिंटिंग मीडिया आर्टिस्स, सोशल वर्कर, एंजियोज और दूसरे इदारे खास्त तोर पर हमारे जो फौजी जवान है मैं उनको बहुत खराज यह कीदत पेस करना चाहता हूँ जिन्होंने बहुत हर दोर में बहुत अच्छा काम किया लेकिन फिलाल हम कर रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक और लेते हैं ब्रेक वापस आते हैं कही मैं जाएएगा आपके हाजर होंगे एक बिल्कुल नए महमान के साथ जो फकर एलम के साथ बैठके हमारे साथ इस प्रोग्राम को आगे डेकर के चलेए इंतिदार कीजेगा कही मत जाएगा विल्ल राइट का